अगर आप फैक्टरी जैसे घर में केसर भोग बनाना चाहते हैं तो पूरा वीडियो देखें किस तरह से बनता है पूरा रेशिपी देखें यह देखें हमने बना रहा है पले केसर भोग का गोटी इसमें हमने डाला है चिन्नी और उसके बाद डाल रहे हैं पिस्ता या हरा पिस्ता है और इसको मिला करके इस तरह से गोटी काट लेना है पहले केसर भोग के अंदर भरने के लिए और देखें हमने छेना का गोली काट र दालके इस तरह से पूरा राउंड कर लेना है गोल गोल पूरा बढ़िया से इस तरह से देखिए भर भर के गुर्ति को राउंड कर लेना है अच्छे तरीके से बढ़िया से देखिए राउंड हो चुका है आधा से बेशी राउंड हो चुका है थोरा सा ही बचा है अब इस तरीके से कर लेना है, जल्दी जल्दी वीडियो, अगर मेरे पेज पे नया है, तो वीडियो को लाइक से स्क्राइब जरूर करें, बेल आइकन दबाए, ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास आसानी से पहुंच जाए, यह देखिए, केसर हमने डाले रहा है, डबा में, मेरा ज पूरा जो केसर भाग डाले था, यह देखिए, आप पूरा करके कितना अच्छा उपर आचुका है, और उपर आने के बाद थोरा स्टेर इसे चलाते रहें यह देखिए इस तरीके से फाइनल यह बन चुका है देखिए इसमें थोरा थोरा पानी पिराना पड़ता है इसमें यह देखिए निकालने से पहले चासनी बना लिए हैं देखिए इसमें थोरा सा कलार पड़ता है केसरभोग में इस तरीके से थोरा सा केसरभोग डाल ले इस तरीके से निकाल लेना है यह हमने चासनी बना चुका था पहले ही पानी और थोरा सा चासनी रहता है इसमें इस तरीके से निकाल लेना है बढ़िया से अच्छी तरीके से देखिए कितना अच्छा है कितना फूला फूला सा केसरभोग है यह देखिए इस तरीके से कटा ले ना है बढ़िया से यह देखिए फाइनली बन के रेत्री हो चुका है मेरा केसरभोग पूरा वीडियो देखने के लिए ठैंक्स